केंद्र सरकार की नई Unified Pension Scheme UPS का सारवजनिक उक्रम के कर्मियों ने स्वागत किया है भिलाय स्टील प्लांट 35 गड के अन्य केंद्री उक्रम में कारिरत कर्मियों का कहना है कि इससे सरकारी कर्मचारियों की वित्ती सुरक्षा हो सकेगी और सेना निवृत्ती के बाद उनके जीवन में सकरात्मक बदलाव आएगा तो यह बहुत अच्छा है और स्वागत योग है इसमें निश्चित रूप से इसमें जो प्रवादान दिये गए है कि दस साल की अगर नोखरी होती है कमसम दस जार पर हर एक महने पेंशन निश्योड होगी और पच्छीज साल के नोखरी के बाद आखरी उसका जो आदमी क बारा मैने का जो बेसिक प्लेस जीयर हैगा उसकी 60% 50% पेंशन मिलेगी तो निश्चित रूप से यह काफी मतलब सारानी कदव है और यह बहुत ही एक साराहनी कदम है क्योंकि गौर्मेंट टेंपलाई होने के नाते पेंशन एक बहुत बड़ा अधार हो जाता है बुढ़ापे का और इसका जो बेनिफिट है वो आदमी चिंता मुक्त होकर के अपना बुढ़ापा आराम से गुजार सकता है और यह मैं बहुत वेलकमिंग स्टेज मानता हूं समाजिक सुरक्षा की कोई भी ऐसी योजना हमेशा लाफ कर होती है और इस प्रकार जो पिंशन स्कीम जो आ रही है जो करेक्टेड है और अभी तक जो मार्केट लिंक पिंशन था उससे बहतर एक सेक्यूर पिंशन जो दे रहा जो डिय लिंक रहेगा किसी भी रिटाइर्ड एंप्लॉई के लिए और उनके फैमिली के लिए बहुत लाफ कर रहेगा और इससे समाजिक सुरक्षा को एक नहीं दिशा मिलेगी अगर ये सहीं से लागू हो गया तो गवर्मेंट ने कल जो यूपियस का जो एक स्कीम लागू किया है रिटाइर करमचारियों के लिए ये बहुत ही फायदे मद स्कीम है और इसी का इंतिजार सारे करमचारी कर रहे थे और इसमें करमचारियों को जो 50% मिलेगा वो उनके जीवन इस तरको सुधारने का काम करेगा और इसके लिए हम लोग मोधी सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद देए